नमस्कार, स्वागत है आप सभी का ganesha astrohelp में। मैं हूं आपके साथ डॉक्टर दिलीप और बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपका jyotish के इस प्रोग्राम में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मकर राशि के लिए कैसा रहेगा आने वाला जुलाई का महीना। मकर राशि के लिए क्या ग्रह में जो परिवर्तन आ रहे हैं, क्या सावधानियां हम बरत सकते हैं, उसके बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले हम कुंडली पे आ जाते हैं कि कहाँ पर कैसे ग्रह हैं आपके लिए। तो अगर हम आपकी गोचर कुंडली पे नज़र डालते हैं, देखिए आपकी दो कुंडली है। एक तो जन्म कुंडली है जहाँ पर आप पैदा हुए, जिस समय आप पैदा हुए वहाँ पर उस समय किस तरह के ग्रह नक्षत्र थे, तो वो जन्म कुंडली हुई। ये गोचर कुंडली जो फिलहाल में चल रही है। तो अगर हम देखते हैं तो आपके पहले ही भाव में शनि महाराज हैं और शश नाम का महापुरुष योग बना रहे हैं, पर वक्री चल रहे हैं। हम इसको चंद्रमा से अगर काउंट करें तो इसको हम साढ़े साती भी बोलते हैं। दूसरे भाव में गुरु हैं, वो भी वक्री हैं। गुरु दूसरे भाव में वक्री हैं जो कि ट्वेल्थ और थर्ड हाउस के लॉर्ड हैं। चौथा भाव खाली है। पांचवें भाव में वृषभ राशि में राहु गोचर कर रहे हैं। छठे भाव में बुध और सूर्य हैं। बुध अपनी ही राशि में बैठे हैं। सूर्य छठे भाव में आपके सोलह तारीख तक हैं। सोलह तारीख के बाद फिर वो आपके सप्तम भाव में कर्क राशि में आएंगे, जहां पर मंगल हैं जो 20 तारीख तक वहां रहेंगे और शुक्र हैं जो कि वहां पर 17 तारीख तक रहेंगे। 17 तारीख के बाद मतलब कि 17 जुलाई के बाद शुक्र आपके अष्टम भाव में सिंह राशि में जाएंगे और मंगल 20 तारीख के बाद आपके अष्टम भाव में सिंह राशि में जाएंगे। नवम भाव और दसम भाव खाली है। एकादश भाव में केतु गोचर कर रहे हैं वृश्चिक राशि में और बारहवां जो भाव है, द्वादश जो भाव है वो भी खाली है। तो ये तो रही जुलाई में मकर राशि वालों के लिए ग्रहों की स्थिति। अब हम आएंगे क्या इसका असर पड़ेगा, रिजल्ट क्या होगा, उसके ऊपर हम आएंगे। देखिए रिजल्ट की हम बात करें तो आ, सबसे पहले यह है कि गुरु और शनि दोनों वक्री हैं, साढ़े साती आपकी चल रही है। तो साढ़े शनि का जो वक्री होना है आपके लिए आ, बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल नहीं कह सकते, पर फिर भी कुछ चीज़ों के लिए अच्छा है। प्लानिंग के लिए अच्छा है। जो आपका जो भी काम चल रहा है उसमें कमियां ढूंढने के लिए, उसको और उत्कृष्ट बनाने के लिए अच्छा है, अवलोकन करने के लिए अच्छा है। जैसे कि अगर आपका बिजनेस अच्छा नहीं चल रहा है, जॉब में कुछ प्रॉब्लम आ रही है, तो नई चीज़ें स्टार्ट करने की बजाय उसी चीज़ को देखने के लिए, समझने के लिए कि भाई गलती क्या है, क्या कर सकते हैं, कहाँ कमी है, तो उस चीज़ के लिए अच्छा है, देखने के लिए अच्छा है खुद को। आत्म आत्ममंथन का समय है। शनि कहीं ना कहीं शश महापुरुष योग का भी रिजल्ट दे सकते हैं अगर आपकी जन्म कुंडली में शनि बहुत अच्छे हैं, स्ट्रांग हैं और वहां पर भी उनकी उन पर शुभ ग्रहों की दृष्टि है, तो फिर वक्री होने के बावजूद आपको उच्च पद, प्रतिष्ठा, मान सम्मान मिलेगा, पर थोड़ा सा बकरी का मतलब होता है जो टेढ़ा मेढ़ा हो, जो सीधा ना हो, जो पीछे देख रहा हो। तो एक बार में नहीं, थोड़ा सा एक दो बार ट्राई करने के बाद तो कीप ट्राइंग, मतलब हार्ड वर्क करते रहना, अपने आप को अपग्रेड करते रहना है और ट्राई करते रहना है, पॉजिटिव रहना है, तो काम भी बनेगा। ऐसा नहीं है कि नहीं बनेगा, पर वक्री है तो थोड़ा ये उम्मीद ना करें कि भाई पहली बार में हो जाए, वैसा होना थोड़ा मुश्किल है। शनि कुंडली में लग्न के स्वामी होकर लग्न में बैठे हैं तो एक तरह से अच्छी बात है, पर साढ़े साती है और जिनका चंद्र चंद्र से अगर हम देखें तो, और द्वितीय भाव का स्वामी जो है लग्न में आ रहा है, ये भी अच्छी बात है। धन का योग बना रहे हैं, पैसे आने का योग बना रहे हैं, तो कड़ी मेहनत से, पराक्रम से धन आएगा। शनि की यहाँ से दृष्टियों की बात करें तो एक दो तीन, मतलब कि आपके तृतीय भाव पर, सप्तम भाव पर और दसम भाव पर उनकी दृष्टि पड़ेगी। यहाँ खास बात यह है कि शनि ऐसे भी बिहेव करेंगे जैसे कि बारहवें भाव में हो। इसका कारण यह है क्योंकि वो वक्री हैं। वक्री जब भी कोई ग्रह होता है तो वो ऐसे बिहेव करने लगता है कि जैसे कि वो एक घर पीछे हो, पर इसका मतलब ये नहीं कि इस घर का रिजल्ट नहीं देंगे, इस घर का तो देंगे पर यहाँ का भी देंगे। और अगर हम यहाँ का देखते हैं तो ये दिखाता धन का मालिक और लग्न का मालिक ट्वेल्थ में जा रहा है, मतलब इंपोर्ट एक्सपोर्ट का अगर बिजनेस है तो आपके लिए अच्छा है। आप कहीं सोच रहे थे बाहर जाने की, विदेश जाने की, तो उसके लिए बहुत बढ़िया है, विदेश यात्रा के लिए बहुत बढ़िया है। स्वास्थ्य का थोड़ा सा ध्यान रखना है, लड़ाई झगड़े आदि से बचना है, क्योंकि ये घर जो है इंपोर्ट एक्सपोर्ट का है, विदेश का है, पर ये कहीं ना कहीं जेल हॉस्पिटल का भी है, खर्चों का भी है, तो अननेसेसरी खर्चे वगैरह भी आ सकते हैं। कोई बड़ी यात्रा हो सकती है, यात्रा के वक्त अपना ध्यान जरूर रखना है। तृतीय जो उसकी दृष्टि है शनि की, आपके जो कलीग हैं, आपके जो सहायक हैं, आपके जो भाई हैं, उनके साथ थोड़ा मिसअंडरस्टैंडिंग शनि कराने की कोशिश करेंगे। मैरिज लाइफ में भी थोड़ा सा संघर्ष हो सकता है, थोड़ी सी मिसअंडरस्टैंडिंग हो सकती है, और पति पत्नी, प्रेमी प्रेमिका एक दूसरे को समझ ना पाएं, एक दूसरे के भाई देखिए वो कुछ कहें आप कुछ और समझ लें, इस तरह की पॉसिबिलिटी हो सकती है। गुस्से का इशू हो सकता है, ईगो का इशू हो सकता है, जल्दबाजी में आप कुछ गड़बड़ी कर सकते हैं। वाणी पर भी थोड़ा कंट्रोल जरूरी है, कुछ ऐसा मुंह से निकल सकता है जो कि फालतू की टेंशन कर दे, तो इस चीज का ध्यान रखना है। और दसम भाव पर जो वक्री शनि की दृष्टि है तो मेहनत रहे, करने को तैयार रहें। यहाँ पर आप उससे बिल्कुल काम नहीं चलेगा। आप जो सोच अगर सोच रहे हैं कि ग्रह अच्छे आएंगे और चीजें अपने आप आएंगी तो वो होने वाला है नहीं है। यहाँ पर अपॉर्चुनिटी को आपको जाके पकड़ना है, अपॉर्चुनिटी आपके पास मुश्किल ही आएगी। हाँ, अगर आप करेंगे तो जरूर आएगी। संसार कर्म प्रधान है, मृत्यु लोक भी कर्म प्रधान है। कई बार हम लोग इसलिए नाकाम होते हैं, इसलिए उतना, उतना कुछ नहीं कर पाते हैं कि हम ट्राई नहीं करते। बहुत कम लोग इस वजह से फेल होते हैं कि उन्होंने ट्राई किया हुआ नहीं। मैक्सिमम लोग इसी वजह से फेल होते हैं कि उन्होंने कभी जो मन में भी आया उसे ट्राई नहीं किया और कहीं ना कहीं पहले से ही सोच लिया कि ये नहीं है, वो नहीं है, कैसे करेंगे, और रिस्क ही नहीं लिया और दुनिया क्या कहेगी, और बहुत सारे कारण रहे, वो उस तरफ बढ़े ही नहीं। और जो बढ़े वो फेल भी हुए, बिना फेल हुए कोई भी पास नहीं होता। कहने का मतलब है कि जब आप साइकिल चलाना सीखते हैं, दो चार बार गिरते हैं, घुड़सवारी करते हैं तब भी गिरते हैं, पर वो गिरना वास्तव में आपके चलने की तैयारी है। इसी लगा इसी तरह जो लोग ट्राई करते हैं और रिस्क सोच समझ के लेते हैं, ऐसा भी नहीं लेते हैं कि जो सब कुछ है लौटा दिया। कोई भी काम ट्राई करते हैं तो थोड़ा थोड़ा करते हैं, उसको समझते हैं, उस काम के जो जुड़े हुए लोग हैं, जो एक्सपर्ट हैं, उनके साथ रहने की कोशिश करते हैं, उसकी नॉलेज इकट्ठा करते हैं, फिर थोड़ा सा ट्राई करते हैं, इस तरह से कोशिश करते हैं। तो नुकसान भी होता है, शुरू में एक्सपीरियंस आता है और कामयाब फिर एक दिन ज़रूर होते हैं। तो शनि का इस इस तरह का समय है कि अगर आपको थोड़ा सा रिस्क भी लेना है तो वो एक मैनेजेबल लेना है, थोड़ा थोड़ा लेना, बड़ा रिस्क लेने का समय नहीं है, बड़ा चेंज लाने का समय नहीं है। स्वास्थ्य का ध्यान रखना है, रिश्तों का ख्याल रखना है। रेमेडी के रूप में हनुमान जी की पूजा, माता काली की पूजा शनिवार की शाम को बेस्ट है। और दान के रूप में आप जो गरीब लोग हैं, अपाहिज लोग हैं, अपंग लोग हैं, वृद्ध लोग हैं, उनको कोई दान सेवा करते रहेंगे तो शनि महाराज खुश रहते हैं। इसके साथ साथ शनि को ईमानदारी, मेहनत, प्लानिंग, हार्ड वर्क ये बहुत पसंद है। इसका उल्टा नशा, झूठ और किसी के लिए बुरा करना, ये सब जो है शनि को बिल्कुल पसंद नहीं है। तो जो चीज़ें शनि को पसंद है उनको आप फेवर करेंगे, करते रहेंगे तो शनि आपको अच्छा रिजल्ट जरूर देंगे। रेमेडी के साथ कर्म का सही होना बहुत ज़रूरी है। रेमेडी भी कमी तभी काम करती है। वैसे भी जो रेमेडी असलियत में कर सकता है उसका कर्म तो अच्छा होगा ही, क्योंकि रेमेडी में आप काली माता की पूजा करेंगे, हनुमान जी की पूजा करेंगे। पूजा का मतलब है भक्ति, इसका मतलब हनुमान जी के भक्त हो रहे हैं, काली माता के भक्त हो रहे हैं। एक भक्त कौन होता है? जो बहुत ज़्यादा अपने प्रभु के प्रति समर्पित होता है। और जो हनुमान जी के प्रति समर्पित हो या माता काली के प्रति समर्पित हो, वो कोई नेगेटिव काम कैसे कर सकता है? जो ईश्वर के प्रति समर्पित हो उसके अंदर तो ईश्वरीय गुण होंगे ना, तो नेगेटिव काम का तो कोई मतलब ही नहीं बनता। तो कर्म पहले आता है, या कहिए कर्म आ ही जाता है अगर रियल में आप भक्ति कर रहे हैं तो। अगर ऐसा नहीं हो रहा है, आपकी भक्ति आपको अच्छे रास्ते पर नहीं चला रही है, तो कहीं ना कहीं कुछ तो गड़बड़ है। इसके बाद बढ़ते हैं गुरु के लिए। देख, गुरु का धन भाव में वक्री होना, धन के क्षेत्र में उतार चढ़ाव आ सकते हैं, खर्चा आ सकता है और कहीं मल्टीनेशनल कंपनी से आ, के थ्रू आपको लाभ हो सकता है। यात्राएं काफ़ी लाइफ में आ सकती हैं। आपकी फैमिली में कुछ कुछ खराब न्यूज़ हो सकता है, सुनने को मिल सकता है, पर ज़रूरी नहीं कि बिल्कुल आपकी फैमिली में, आपके पूरे परिवार में कुछ इस तरह का ऑड न्यूज़ मिल मिल सकता है, इस तरह की संभावना यहाँ से बनती है। पर गुरु का वहाँ पर आना कहीं ना कहीं आपको यात्राएं जरूर दिखा रहा है। अब अब तो लॉकडाउन है, वो बात ठीक है, पर चार्ट में ऐसा दिखता है। देखिए इंडिया में लॉकडाउन है, हर कंट्री में तो अभी लॉकडाउन है नहीं, और इंडिया के इंडिया में शायद कहीं ऐसे कुछ स्टेट हों जहाँ भी लॉकडाउन नहीं है तो वहाँ रह सकता है, और दूसरे देशों में तो बिल्कुल यात्राएं जरूर दिखा रहा है और खर्चा भी दिखा रहा है, खर्चा भी दिखा रहा है। आपके जो छोटे भाई हैं अब उनसे आपका थोड़ा अनबन, छोटे भाई पड़ोसी या साथ वाले, और उनका कहीं ना कहीं आपकी लाइफ में कुछ हस्तक्षेप भी दिखाता है। गुप्त शत्रु, गुप्त शत्रु, बैकबाइटिंग, पीछे की जो पॉलिटिक्स चलती है वो थोड़ी बढ़ सकती है, इसको भी दिखा रहा है। और पैसे के क्षेत्र में, मनी के मामले में जो निर्णय लेना है बहुत सोच समझ के लेना है, क्योंकि एक तो धन भाव में, लाभ भाव में ना, धन भाव में कहिए वो ज़्यादा बेटर वर्ड है, उसमें गुरु वक्री है, ऊपर से लाभ भाव का स्वामी भी नीच का है 20 तारीख तक, तो 20 तारीख तक तो खासकर जो है मनी, पैसा, प्रॉफिट, इसके मामले में बड़ा ही अवेयर रह के काम करना है, लॉस का चांसेस हो सकता है। गुरु की दृष्टियों की बात करें तो 1 2 3 4 5 छठे भाव पर, अष्टम भाव पर और दस दसम भाव पर दृष्टि है। छठे भाव पर जो गुरु की दृष्टि है वो आपको अच्छी है, आप किसी भी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन डिप्लोमेसी से, ज्ञान से निकालने की कोशिश करेंगे तो निकलेगा। अच्छी चीज़ों पे आप थोड़ा ज़्यादा पैसा खर्च कर सकते हैं, किसी की हेल्प कर सकते हैं। अकल्ट astrology, jyotish, डीप रिसर्च, इन सब के फील्ड में अगर आप हैं, आपका ऐसा काम है जिसमें बोलने की इंपॉर्टेंस है, आप किस तरह से बात करते हैं इसकी महत्वता है, तो आप काम में थोड़ा बेटर कर पाएंगे। सास ससुर के साथ गुरु तो ठीक ही है, संबंधों में सुधार लाने की कोशिश करेंगे। मैरिज लाइफ में भी गुरु अपनी तरफ से, अगर गुरु की दशा महादशा है, कुछ ना कुछ पॉजिटिव लाने की कोशिश करेंगे। शादी विवाह के लिए भी वो कहीं ना कहीं अच्छे हैं, दूर देश की यात्रा के लिए भी वो थोड़ा अच्छा कर रहे हैं। गुरु की दृष्टियां हमेशा शुभ रहती हैं, भले ही जहां पर वो वक्री हैं वहां थोड़ा उतार चढ़ाव करें, पर उसकी दृष्टियां हमेशा शुभ मानी गई हैं। कार्य के क्षेत्र पर भी बढ़ाव आ सकता है, time of change of place हो सकता है, ट्रांसफर हो सकता है, पर वो कुछ इतना अनलकी हो ये पॉसिबिलिटी नहीं है, अच्छा ही होगा। हाँ, काम बढ़ सकता है, आपको लगे भाई कितना सारा काम है या कोई इसी और जगह पहुंच जाओ, पर लंबी रेस में वो आपके लिए ठीक ही होगा अगर आपका ट्रांसफर होता है तो। ऐसे में गुरु चूंकि एक भाव पीछे का भी रिजल्ट देंगे तो कहीं ना कहीं बच्चा घर में आ सकता है, संतान आ सकती है, शादी विवाह के लिए अच्छा समय है और दूर देश की यात्रा के लिए भी अच्छा समय है, पढ़ाई लिखाई के लिए अच्छा समय है कहीं ना कहीं। पर बकरी है, दृष्टियां जरूर शुभ दे रहा है पर बकरी है, तो गुरु जिन चीज़ों का कारक है, संतान का कारक है, ज्ञान का कारक है, एजुकेशन का कारक है, भाग्य का कारक है, बड़े भाई बहन और फ्रेंड्स का कारक है, तो इन सब के मामले में चीज़ें रिपीट हो सकती हैं। संतान से कोई जुड़ा हुआ पुराना काम फिर से करना पड़ जाए, और आपके जो बड़े भाई बड़ी बहन हैं अगर आप उनसे बहुत दिनों से मुलाकात नहीं हुई है तो, या उनके साथ आप कोई काम करना चाह रहे थे तो फिर से शुरुआत हो जाए। वक्री है ना, तो पुरानी चीज़ें फिर से आ सकती हैं। आपके कोई पुराने गुरु टीचर की आपसे कोई मुलाकात हो जाए, इस तरह का भी चांसेस बनेगा। आपकी पुरानी प्रेमिका प्रेमी, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड या कोई पुराने दोस्त सहेली फिर से मिल जाए, वो या ऐसे व्यक्तियों से मुलाकात हो जाए जिनसे आप पहले मिले थे किसी ऐसे ग्रुप से, तो वो उसके भी चांसेस जो हैं यहाँ पर बने हुए हैं। गुरु को और शुभ करने के लिए भगवान शिव की पूजा कर सकते हैं, सदाशिव की पूजा कर सकते हैं, भगवान विष्णु नारायण जी की पूजा कर सकते हैं, ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप कर सकते हैं, ओम ग्राम ग्रीम ग्रोम सह गुरुवे नमः का भी आप पाठ कर सकते हैं। इस महीने तेईस तारीख को गुरु पूर्णिमा है, उस दिन आप फास्ट कर सकते हैं, अपने गुरु के लिए रेस्पेक्ट व्यक्त कर सकते हैं, क्योंकि गुरु और गुरु आपस में जुड़े हुए हैं। बुद्धिमानी से काम लें, दूरदृष्टि से काम लें, छोटे लाभ को छोड़कर आगे की सोचें तो गुरु अच्छा रिजल्ट देंगे। कोई नई चीज करने से पहले जो कुछ कर रहे हैं उसी में थोड़ा बेटर करने की कोशिश करें। नए लोगों के थ्रू की बजाय पुराने कनेक्शन को थ्रू यूज करने की कोशिश करेंगे तो आप गुरु का अच्छा रिजल्ट ले पाएंगे। गुरु के बाद मंगल की बात करें जो बीस तारीख तक नीच के हैं, और मंगल लाभ भाव के भी स्वामी है और माता के भाव के भी स्वामी है, तो माता के साथ रिश्तों में सुधार लाने की कोशिश करें। लाभ के मामले में बीस तारीख तक कोई भी निर्णय लेने से पहले दो बार जरूर सोचें। घर में माहौल थोड़ा सा खटपट का हो सकता है, तो अपनी पत्नी या पति के प्रति खासा रेस्पेक्ट सम्मान रखें, उनकी बातों को सुनें समझें और उनकी जगह अपने आप को रख के फिर उत्तर देने की कोशिश करें, तो शायद जो है कंडीशन थोड़ी बेटर रहे। अब ऐसा नहीं है कि हर घर में लड़ाई होगी या हर पति पत्नी या प्रेमी प्रेमिका के बीच में कुछ टकराव होगा। अगर आपकी जन्मपत्री में भी इस तरह का योग है और मंगल की दशा वगैरह भी चल रही है तो इसकी पॉसिबिलिटी बढ़ जाएगी। क्या कर सकते हैं? jyotish के नज़रिए से हनुमान जी की पूजा, मीठे का दान, मीठी चींटी रोटी जो होती है उसको चींटियों को खिला सकते हैं। इसके साथ साथ मंगलवार वाले दिन आ, लाल चीज़ों का दान किया जा सकता है, लाल वस्त्र का दान किया जा सकता है ब्राह्मण को या किसी गरीब व्यक्ति को जिसको वास्तव में जरूरत है उसकी मदद की जा सकती है। मंगल के बाद हम आ जाते हैं आपके सूर्य पर। देखिए मंगल की जो हमने बात की है बीस तारीख तक की, बीस तारीख के बाद मंगल जो है अष्टम में जा रहे हैं पर अपनी ही राशि में। अष्टम में भी मंगल जो है आ, पति पत्नी के बीच, प्रेमी प्रेमिका के बीच आकर्षण बढ़ाएंगे। लड़कों को लड़कियों के बीच, लड़कियों को लड़कों के प्रति आकर्षण को बढ़ाने वाले हैं, क्योंकि शुक्र और मंगल साथ में हैं। ऐसे में फिजिकल इंटीमेसी के लिए तो सब ये जो कहा जाएगा अच्छा है, पर अगर वो चीज़ किसी तरह से आपको लगता है कि लॉ के हिसाब से सही नहीं है, सम्मान के हिसाब से आपके लिए सही नहीं है, तो उसका आपको ध्यान रखना होगा, क्योंकि शुक्र अष्टम में कभी-कभी ऐसा करा सकते हैं कि आपको किसी ऐसे व्यक्ति के प्रति आकर्षण हो जो शायद आपको नहीं होना चाहिए, तो उस चीज़ का आप ध्यान रखेंगे। बाकी मंगल का अष्टम में अग्नि राशि में होना आपको अकल्ट astrology, jyotish की तरफ रुझान ले जा सकता है। सेक्स, ड्रग्स, छुपी हुई चीज़ें, सीक्रेट्स। अब सीक्रेट्स अच्छे बुरे दोनों ही होते हैं, ज़्यादा अच्छी चीज़ों को ही लोग छुपा के रखते हैं। ज्ञान की ऐसी बातें जो हर किसी के, हर किसी को नहीं देनी चाहिए वो भी सीक्रेट होती हैं, और कभी-कभी नेगेटिव बातों को भी सीक्रेट रखा जा सकता है। उसमें आपकी रुचि हो सकती है, आप, आपके जीवन में कुछ ऐसी चीज़ें रिवील हो सकती हैं जो कभी सीक्रेट थी आपके लिए या किसी का सीक्रेट थी, ये भी यहाँ पर बनता है। रेमेडी सेम ही है, हनुमान जी वाली जो रेमेडी है। इसके बाद शुक्र पर आ जाते हैं। देखिए शुक्र आपके दसम भाव के स्वामी है और पंचम भाव के स्वामी है, तो लगभग साल सत्रह तारीख तक तो केंद्र में रह रहे हैं तो बहुत अच्छा है। अगर शुक्र की दशा महादशा है तो कार्य के लिए, व्यापार के लिए ठीक है, फीमेल्स आपके लिए हेल्पफुल रहेंगी, बच्चों की लाइफ में भी कुछ ना कुछ अच्छा रहेगा सोलह तारीख तक, सत्रह तारीख तक। सत्रह के बाद कार्य में बदलाव आ सकता है, चेंज हो सकता है। आपकी मुलाकात किसी ऐसे स्त्री या पुरुष से हो सकती है जो थोड़ा धनी हो, इसकी भी संभावना यहाँ पे बनती है। बच्चों का थोड़ा सा ख्याल रखना है सत्रह तारीख के बाद, सत्रह तारीख से ही रख सकते हैं, क्योंकि पंचमेश अष्टम में जा रहा है तो उनकी लाइफ में कुछ उतार चढ़ाव रह सकता है, तो उनके टच में रहें, उनसे बातें करते रहें, क्या चल रहा है उनकी लाइफ में। ऐसा नहीं कि सिर्फ एग्जाम वाले दिन आप पूछें कौन से मार्क आ रहे हैं, हर दिन आप कहीं ना कहीं टच में रहने चाहिए, क्या क्वेश्चन हुआ, क्या आपने पूछा, टीचर से क्या बात हुई, पूरी जानकारी जो, ताकि वो भी आपकी थॉट प्रोसेस को समझें, आप उनको समझें, तो फिर बात सही रहेगी। शुक्र को बेटर करने के लिए क्या कर सकते हैं? देखिए शुक्र का अष्टम में होना किसी गुप्त रिश्ते या गुप्त ऐसी चीज बनने को भी दिखाता है। अब ये नहीं कि सबके गुप्त रिश्ते बन जाएंगे या सबके साथ कुछ ऐसा होगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। किसी की जन्म कुंडली में इस तरह के ग्रह नक्षत्र हो, इस तरह की कंडीशन हो, तभी ऐसा है। अदरवाइज आपको इंटरेस्ट आएगा थोड़ी ऐसी चीज़ों में जो आपके हिसाब से सीक्रेट हैं। जैसे एक बच्चे के लिए कहीं कहाँ पे चॉकलेट रखी है वो सीक्रेट हो सकता है, डिपेंडिंग अपॉन उसके ऊपर सीक्रेट, अकल्ट astrology, थोड़ी सी और चीज़ में मज़ा आएगा बच्चों को, बड़ों को कुछ और में हो सकता है, एक धार्मिक व्यक्ति को किसी सिद्धि उसमें आ सकता है, तो इसके ऊपर डिपेंड करेगा। इस बात को समझने की ज़रूरत है। पर इसको विशेष करने के लिए क्या करें, खूबसूरती का आदर करें, सुंदरता का आदर करें, आर्ट का आदर करें, महिलाओं का, फीमेल्स के प्रति रेस्पेक्ट रखें। अगर हो सकता है तो इन चीज़ों का हेल्प करें, इन चीज़ों का यूज करें, या इन चीज़ों से संबंधित जो लोग हैं, जैसे कोई आर्टिस्ट है, डिजाइनर है, राइटर है, उसे आपकी कोई हेल्प करनी कर, कर पढ़ती है तो आप उसको कर दें हेल्प। किसी महिला को, स्त्री को आपकी हेल्प की ज़रूरत है। कोई छोटी बच्ची है, छोटी बच्चियां भी माता लक्ष्मी को और शुक्र को दिखाती हैं, तो उनकी कोई ड्रेस उससे चाहिए, उसको कोई कपड़े चाहिए, उसको पढ़ाई लिखाई का कुछ सामान चाहिए, परफ्यूम, फ्लावर्स, ये सब भी दान देने से जिसको ज़रूरत है शुक्र प्रसन्न रहते हैं। मंदिर में दान किया जा सकता है इत्र का। इसके साथ साथ अपनी सफाई का ध्यान रखना है, पवित्रता का ध्यान रखना है, मन की पवित्रता का, वाणी की पवित्रता का भी ध्यान रखना है, और शरीर की और आसपास की पवित्रता का मतलब साफ सफाई वो तो है ही। सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि मन की पवित्रता, विचारों की पवित्रता, भावना क्या है आपकी, वो बहुत ज़रूरी है। उससे शुक्र अच्छे रहते हैं। शुक्र की, मंगल की, सूर्य की बात की, बुध की बात करें तो छठे भाव का स्वामी लगभग पूरे महीने छठे भाव में रहेगा, तो ये बहुत अच्छी बात है। जब किसी भी भाव का स्वामी अपने उसमें रहता है तो एक अच्छा योग बनाता है, आपको विजय की तरफ ले जाएगा, आपको प्रॉब्लम सॉल्व कर पाएंगे आप अपनी बुद्धि के बल पर, अपनी डिप्लोमेसी के बल पर, ज्ञान के बल पर आप अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाएंगे। और भाग्य का स्वामी छठे भाव में पर अपनी राशि है, मतलब मेहनत से अगर आप करते रहेंगे, ट्राई करते रहेंगे, हार नहीं मानेंगे तो भाग्य आपको जिता देगा। इस तरह से आप कह सकते हैं। ऐसे नहीं जिताने वाला, मेहनत तो यहाँ पे करनी पड़ेगी, वो भी दबा के, क्योंकि एक तो साढ़े साती है, ऊपर से भाग्येश भी वहां पर है। हाँ, भाग्येश की वृद्धि के लिए आप गणेश जी की पूजा कर सकते हैं, किन्नर लोगों की हेल्प कर सकते हैं, पक्षियों को दाना डाल सकते हैं, और बुद्धि से काम लें, आगे की सोचें और सोचने के साथ साथ उस पर अमल भी करते रहें। चीज़ों को पेशेंस से काम करना, आराम से काम करना, रुकना भी नहीं है, ठहरना भी नहीं है, और बिना देखे दौड़ना भी नहीं है, देख के दौड़ना है। आप इस तरह से कह सकते हैं। बुध की भी बात कर ली, जब हम बुध की बात की तो भाग्य की भी बात हो गई और आपके रोग ऋण शत्रु की भी बात हो गई। एक तरह से पिता की लाइफ में भी थोड़ा बहुत हार्डशिप रह सकती है। दसम भाव की बात करें जो कि पद प्रतिष्ठा प्रमोशन का है, तो वो शुक्र के साथ ही आता है। जब हमने शुक्र की बात की, क्योंकि दसम भाव का मालिक शुक्र है, जो सत्रह तारीख तक तो ठीक है, उसके बाद अष्टम है, तो सत्रह तारीख के बाद कार्य के क्षेत्र में बॉस के साथ कुछ उतार चढ़ाव रह सकता है, इस चीज़ का आप ध्यान रखें। अष्टम भाव में, अष्टम नहीं माफ कीजिएगा, एकादश भाव में केतु हैं, और एकादश भाव में केतु को अच्छा ही माना जाता है, बुरा नहीं मानते। पर हाँ, ये जरूर है कि आपके बच्चों के साथ मतभेद हो सकते हैं, सीनियर अथॉरिटी के साथ आपका कुछ ओपिनियन ऑफ डिफरेंस रह सकता है। अगर आप महिला हैं और गर्भवती हैं तो आपको ध्यान रखना चाहिए, इग्नोर नहीं करना चाहिए अपने स्वास्थ्य को। और अगर आपकी केतु की दशा महादशा है तो आपका अकल्ट, astrology, jyotish, मेडिटेशन, ध्यान आदि में इंटरेस्ट बढ़ सकता है। और अगर आपकी केतु की दशा है और मेटेरियल लाइफ में, भौतिक लाइफ में आपको कुछ कठिनाइयों से गुजरना पड़ रहा है, तो आपको थोड़ा थोड़ा मेडिटेशन, ध्यान, योगा, स्पिरिचुअलिटी की बुक्स पढ़ना शुरू कर देना चाहिए। तो आप देखेंगे कि स्पिरिचुअलिटी, आध्यात्मिकता में तो आपको प्रोग्रेस मिलेगी ही, भौतिक लाइफ में भी प्रोग्रेस मिलने लगेगी। इसके अलावा भगवान श्री गणेश की पूजा करते रहना, हर दिन ना करें तो बुधवार की शाम को मंदिर में गणेश जी का मंदिर हो या भोले पार्वती का मंदिर हो, वहाँ पर आप ध्वजा बंधवा दें। ध्वजा होती है ना, ध्वजा केतु से जुड़ी होती है बुधवार की शाम को, वो भी बहुत अच्छा है। खट्टी चीज़ों का दान केतु से जुड़ा हुआ है। कुत्तों को थोड़ा बहुत खाना वगैरह आप दे सकते हैं, वो भी केतु से जुड़ा हुआ है। मोर, वो भी केतु से जुड़ा हुआ है। अगर कहीं मोर है तो उसको आप खाना दे सकते हैं, पानी दे सकते हैं, वो केतु के लिए बहुत अच्छी रेमेडी है। मोर के पंख को अपने, जो ऐसे पंख जो मोर ने अपने आप दिए हों, उनको घर में रखना, पूजा स्थान पर रखने से भी राहु केतु की अच्छी रेमेडी मानी जाती है। इसके बाद बारहवें भाव का स्वामी गुरु है, जिसकी हम बात कर चुके हैं, जो कि वक्री है, धन भाव में है, तो यात्राएं रहेंगी, खर्चा रहेगा, इंपोर्ट एक्सपोर्ट से या किसी फॉरेन मल्टीनेशनल कंपनी से कुछ लाभ होने का चांसेज है। ज़्यादा चांसेस खर्चा होने का है, पैसा आएगा भी और जाएगा भी, उस तरह का है। खर्चा काफ़ी रह सकता है इस महीने में, और इसलिए सोच समझ के रहना और रिलेशनशिप में खासा ध्यान रखना है बीस तारीख तक खासकर, क्योंकि मंगल भी वक्री हैं। तो एक तरह से हमने ये सारे ग्रह देखे और सारे ग्रहों की दृष्टियों की भी बात की। राहु की दृष्टियों को थोड़ा सा छोड़ दिया तो उनकी अगर दृष्टि देखें तो पांचवी दृष्टि नवम भाव पर है, सातवीं दृष्टि आपके एकादश भाव पर है और लग्न पर है। लग्न में शनि है, राहु की दृष्टि है, स्वास्थ्य का ख्याल रखें, बच्चों के प्रति ज्ञान से काम लें, उनके प्रति ज़्यादा स्ट्रिक्ट भी ना हो। बच्चे थोड़े से मनमानी वाले कर सकते हैं, शैतानी कर सकते हैं। पिता के साथ, गुरुओं के साथ भी राहु थोड़ी सी दूरी बनाने की कोशिश करेंगे। हाँ, हालांकि ये राहु आपको यात्राओं के लिए अच्छे हैं, पराक्रम आदि के लिए अच्छे हैं, मतलब कि आप मेहनत करेंगे तो रिजल्ट आएगा, उस उस हिसाब से ठीक है। और लड़ाई झगड़े से बिल्कुल बच के रहना है, ऐसे में लड़ाई झगड़े से आपको बिल्कुल बच के रहना है। लाभ के मामले में आप कहोगे तो लाभ भाव से अगर हम गिनते हैं तो एक दो तीन चार पाँच छः सात, लाभ भाव के लिए ठीक है, आप एफर्ट करेंगे तो लाभ रहेगा। पर पद प्रतिष्ठा, प्रमोशन, समाज में जो स्थिति है उसके प्रति कुछ ऐसी चीज़ें बन सकती हैं जिसकी वजह से थोड़ा समाज में आपकी जो छवि है उस पर कुछ प्रॉब्लम आ सके। इस तरह का अगर कुछ चल रहा है तो सावधान रहें। ऐसे में ऐसी अनलॉफुल कोई चीज़ हो या आप किसी भी तरह से आपको ऐसा लगता है कि इससे मेरी सामाजिक छवि पर किसी तरह से भी असर पड़ सकता है तो उसमें सावधान रहें। वहाँ थोड़ा नेगेटिव इफेक्ट राहु से रह सकता है। राहु को शुभ करने के लिए माता दुर्गा की पूजा करें, दुर्गा सप्तशती का पाठ करें। इसके साथ साथ राहु केतु क्या है, मन के मन की माया है, मनोमय कोश है ना, उसकी माया है। South node of the moon, north node of the moon, चंद्रमा से जुड़ा हुआ है। चंद्रमा क्या है, हमारा मन है, और मन को हम बुद्धि से, ज्ञान से ही कंट्रोल कर सकते हैं। तो अच्छी चीज़ें देखें, अच्छी चीज़ें सुनें, अच्छी चीज़ें देखें सुनें, उनको फॉलो भी करें। गीता सिर्फ पढ़े नहीं, गीता को अपनी लाइफ में उतारें भी, तो उससे भी जो है राहु केतु दोनों ही कंट्रोल रहते हैं। भगवान श्री कृष्ण की पूजा करने से भी राहु केतु कंट्रोल रहते हैं। आपने कालिया जो नाग है उस पर तो श्री कृष्ण का डांस देखा ही होगा, पर उनकी शिक्षाओं को भी जीवन में उतारें।
तो ये था मकर राशि के लिए जो ग्रहों का रिजल्ट है। अब थोड़ा त्योहारों की तरफ बढ़ जाते हैं। देखिए, इस महीने गुरु पूर्णिमा है तेईस तारीख की। जितना सम्मान हमारे साहित्य में, सनातन धर्म में गुरुओं को मिला है, कहाँ कहीं भी विश्व में इतना नहीं मिला। गुरु ब्रह्मा, गुरु विष्णु, गुरु देव महेश्वरा, गुरु साक्षात परम ब्रह्म, तस्मै श्री गुरुवे नमः। गुरु गोविंद दो खड़े, काके लागू पाए, बलहारी गुरु आपने गोविंद दियो बताए। इसका रिजल्ट भी भारत के पास है। जो दर्शन, जो साहित्य, जो उपनिषद हमारे यहाँ हैं, जितना ज्ञान जिसके लिए हम अभी जाने भी जाते हैं, और कभी-कभी तो आपको आश्चर्य होगा कि विदेशी लोग को ज़्यादा पढ़ ली, उन्होंने हमारे उपनिषद पढ़ ली और हमें पता ही नहीं कितने हैं, क्या लिखा है। क्योंकि उनको जब पढ़ा तो बहुत सारे लोगों ने ऐसा कहा है कि दुनिया की सबसे अच्छी जो नॉलेज है वो उपनिषद में है। अभी तक, अभी तक की जितनी भी नॉलेज है, सबसे बेहतर जो नॉलेज व्यक्ति को मिल सकती है वो उपनिषद में है। और ना तो हमें कोई उनको पढ़ाता है, ना बताता है, नाम तक भी नहीं गिनाता। कमाल की बात है भारत में रहते हुए। खैर, गुरु पूर्णिमा का ये जो दिन है मेडिटेशन के लिए, ध्यान के लिए बहुत अच्छा है। अपने गुरुओं के प्रति, अपने गुरुओं के प्रति आप कह सकते हैं थैंकफुलनेस के लिए अच्छा है। हाँ, कुछ लोग, एक आध गुरु जरूर ऐसा होता है, पर मोस्टली दुनिया के जो श्रेष्ठ गुरु रहे हैं वो सारे के सारे भारत से आए हैं। तो यही कह सकते हैं, इस परंपरा की वजह से हमें, हमने दुनिया को दिया है, आप ये भी कह सकते हैं, क्योंकि भारत ने उनको दिया है। कहीं और रहते तो अपनी, अपने जो व्यू हैं वो कर ही नहीं पाते, उनको या तो फांसी लगा देते या मिटा देते। यहाँ पर स्वतंत्रता है आपको कहने की, हर तरह की पूजा, हर तरह की बात जो आप सोच सकते हो, सब फ्रीडम है। क्योंकि एक ऐसा अध्यात्म जो है वो ऐसा फील्ड है जो अभी डेवलप हो ही रहा है, उस वहाँ पर फ्रीडम की जगह होनी ही चाहिए। खैर, पाँच तारीख की योगिनी एकादशी है, बीस तारीख की आषाढ़ एकादशी है। कुछ लोग आषाढ़ी एकादशी, देवयानी एकादशी, पद्मा एकादशी बोलते हैं। इस एकादशी के बाद चार महीने तक शादी विवाह के मुहूर्त नहीं निकालते हैं, या फिर बहुत बड़े चीज़ कोई काम हो तो उसको लोग कभी-कभी पेंडिंग कर लेते हैं। पहले समय में कुछ ज़्यादा ही, अभी भी करते हैं। सात से इक्कीस तारीख तक प्रदोष व्रत है। सात से इक्कीस तारीख तक नहीं, सात और इक्कीस तारीख का प्रदोष व्रत है, और आठ तारीख की शिवरात्रि है। जो भगवान भोलेनाथ के, शिव शंकर के भक्त हैं, उनके लिए डेट बहुत महत्वपूर्ण है। सच्चिदानंद रूपा शिवोहम शिवोहम, आनंद स्वरूपा शिवोहम शिवोहम, ज्ञान स्वरूपा, जो ज्ञान स्वरूप है, जो आनंद स्वरूप है। तो आपने जो कोश सुने होंगे ना, पांच सुने ही होंगे अगर आप इंडियन हैं तो। पहला जो है आपका अन्न में, उसके बाद मनो में, प्राण में, उसके बाद विज्ञान में, उसके बाद आनंद में। तो सच्चिदानंद आनंद स्वरूपा सबसे लास्ट वाला कोश है। ज्ञान स्वरूपा पांचवा जो कोश, चौथा जो कोश है। मतलब जैसे जैसे कोश बढ़ते हैं या चक्र ऊपर जाते हैं, एकता आ जाती है, अद्वैत आ जाता है, ईश्वर आ जाता है, ज्ञान आ जाता है। तो ये चीज़ें आपस में जुड़ी हुई हैं। तो शिव जी के जो भक्त हैं उनके लिए डेट्स बहुत इंपॉर्टेंट थी। सत्ताईस तारीख की अंगार की संकष्टी है जो भगवान श्री गणेश से जुड़ी है। नौ तारीख की अमावस्या है, पितृदोष है, प्रेत श्राप है, राहु की कोई प्रॉब्लम है तो अमावस्या को हम लोग व्रत बताते हैं। इसके साथ साथ कुछ पूजा मंत्र होते हैं, सब आप ही को करने होते हैं और उनको लगा, गीता का सातवें अध्याय का पाठ पढ़ना या सुनना अमावस्या वाले दिन बहुत लकी माना गया है। सभी लोग सुन सकते हैं अगर समय मिलता है आपको तो। और सब सोलह तारीख की संक्रांति है, सूर्य का परिवर्तन हो रहा है, कर्क संक्रांति है। बारह तारीख का जुलाई को जगन्नाथ रथ यात्रा है। इसमें भगवान जगन्नाथ सारे संसार के जो ईश्वर हैं उनकी प्रार्थना होती है, साथ में माता सुभद्रा और बलराम जी की भी प्रार्थना होती है, पूजा होती है। तो ये था मेरी तरफ से मकर राशि वालों के लिए जुलाई का राशिफल। अगर आपको पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और घंटी वाला बटन दबाना मत भूलिएगा। आपका जो सहयोग है वो बहुत महत्वपूर्ण है। मैंने डिस्क्रिप्शन में अपना लिंक भी दिया है फेसबुक का, इंस्टाग्राम का, ट्विटर का, तो प्लीज़ फॉलो कीजिएगा। अगली मुलाकात तक अपना ख्याल रखिएगा, अपनों का ख्याल रखिएगा और सभी का ख्याल रखिएगा। नमस्कार।